तुम्हें कभी ठंड लग रही हो, तुम खाली फील करो तुम्हें बहुत ठंड लग रही है, तुम क्या करोगे? जाकर वुलन ले आओगे, that's all. कर लोगे ना, तुम बड़े हो। बालक को ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, कुछ नहीं कर सकता। बच्चा जो करना चाहता है वो कर नहीं पाता, जो नहीं करना चाहता वो करवाया जाता है उससे। इससे बड़ी विपत्ति और कहीं किसे जाती है। और इतना उसकी इच्छाएं दबती है हर बार। वो नहाने के बाथरूम में गया, नहाना नहीं चाहता, और फिर भी मां नहलाए बिना लाएगी बाहर, नहला के उसकी इच्छा दबी दबी दबी, तीन सौ पैंसठ दिन इच्छा दबती। और यही बच्चा इसीलिए ना जल्दी बड़ा होना चाहता है। कोई बच्चा छोटा नहीं रहना चाहता, तुम छोटे होना चाहते हो, लेकिन हर बच्चा बड़ा होना चाहता है, क्योंकि बड़े होते ही मैं स्वच्छंदी होके जी पाऊंगा। तुमने तो बालक को चूचू चूचू करके खाली खिलाया होगा, very cute, very sweet, very innocent, लेकिन अंदर बालक क्या फील कर रहा है, आज श्री राम उसकी बात करेंगे। आज आ रहा है बालक का स्वरूप, बाल अवस्था का स्वरूप। बाल अवस्था कैसी है, और कोई यहाँ ऐसा है जो इस बाल अवस्था से वंचित रहा हो? बालक नहीं है आज का सत्संग सुनने के लिए, लेकिन बाल अवस्था तो सभी की आई होगी ना। जीरो टू टेन ईयर में रखती हूँ उसको मैं, ये इतनी अवस्था तो सभी की आई है। तो उस बाल अवस्था का स्वरूप और उसमें भी उसका जो टॉडलर स्वरूप है, यानी जीरो टू थ्री इयर्स, आज जनरली उसके ऊपर फोकस आएगा कि वो अवस्था कैसी है। आओ जरा तुम्हें दर्शन कराते हैं। श्री राम ने वो अवस्था भीतर फील कर ली है, लेकिन राम बस vairagya में अटक गए। vairagya से आगे अब गुरु vashishtha उन्हें जो तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे प्रकरण में बोध देंगे, वो उन्हें वीतरागता में ले जाएगा। सो आज का ये सर्ग है बाल अवस्था की बात करेंगे। अगला सर्ग आएगा जिसमें युवा अवस्था की बात करेंगे, और उसके बाद जो सत्संग आएगा उसके अंदर वृद्ध अवस्था की बात करेंगे। ये तीनों अवस्थाएं इनएविटेबल है कि नहीं है, लेकिन इस आज के एपिसोड में तो हम देखेंगे बालक अवस्था क्या है, उसकी दीनता क्या है, उसका दुख क्या है बालक का। तुमने तो बालक को चूचू चूचू करके खाली खिलाया होगा, very cute, very sweet, very innocent, लेकिन अंदर बालक क्या फील कर रहा है, आज श्री राम उसकी बात करेंगे। अलग अलग ढंग से श्री राम बताएंगे कि बालक की अवस्था कितनी खराब है, और जन्म मरण के इस परिभ्रमण में मैं पड़ा हूं तो हर बार बालक तो हुआ ही हूं ना। Can I skip that अवस्था? Not at all. कुछ कैसी हालत है, आओ जरा दूरबीन लगाकर देखते हैं। कुछ तेरह बातें श्री राम ने करी है नाइनटीन्थ सर्ग के अंदर।
श्रीरामुवाच लब्ध्वापि तरल आकारे कार्यभारत तरंगिणी संसार सागरे जन्म बाल्यं दुखाय केवलम्।
अशक्तिरापदः तृष्णा मूकता मूढबुद्धिता गृध्नता लोलता दैन्यं सर्वं बाल्ये प्रवर्तते।
श्री रामचंद्र जी कहते हैं, मुनीश्वर, असमर्थता, आपत्तियां, तृष्णा, मूकता, मूढ़ बुद्धिता, खिलौने आदि की अभिलाषा, चंचलता और दीनता आदि सारे दोष बाल्यावस्था में ही प्रकट होते हैं।
श्री रामचंद्र जी कह रहे हैं कि बाल अवस्था में कितने कितने दोष प्रकट होते हैं, कितनी कितनी दीनताएं प्रकट होती है। आप भूल गए हैं, लेकिन आप सभी की बाल अवस्था में ये सभी तेरह बातें जो श्री राम बोलने जा रहे हैं, सभी की सभी प्रकट हुई। सबसे पहले श्री राम कहते हैं बाल अवस्था में असमर्थता प्रकट होती है। विवश है, असमर्थ है बालक, लाचार है, डिपेंडेंट है, यस और नो। इनफैक्ट यहाँ पर तो बाल अवस्था को दो अलग अलग ढंग से श्री राम ने कंपेयर किया है। या तो वो पशु पक्षी जैसी है और या फिर पेड़ जैसी है। लिखा है इसमें ही यहाँ पर, परम बुद्धिमान मुनीश्वर जिसके अंतःकरण में सर्दी गर्मी का अनुभव तो होता है, परंतु जो उनका निवारण करने में समर्थ नहीं होता, उस बालक और वृक्ष में क्या अंतर है? कितना असमर्थ है। तुम्हें कभी ठंड लग रही हो, तुम खाली फील करो तुम्हें बहुत ठंड लग रही है, तुम हिमालयाज में मेरे साथ हो, बहुत ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, तुम क्या करोगे? जाकर वुलन ले आओगे, that's all. कर लोगे ना, तुम बड़े हो। बालक को ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, ठंड लग रही है, कुछ नहीं कर सकता। जरा इमेजिन करो, तुम सब उस अवस्था से पसार हुए हो, वो बोल नहीं सकता है, कितना विवश है, कितना असमर्थ है, सर्दी गर्मी का अनुभव करता है, परंतु निवारण करने की उसमें क्षमता नहीं। अरे क्षमता हो भी ना तो बुद्धि का इतना विकास नहीं है कि इसका निवारण करते कैसे है।
तुम्हें ठंड लगती है हिमालयाज में तो निवारण करने की क्षमता भी है और बुद्धि भी है कि अगर ठंड लग रही है तो ठंडे पानी का शावर नहीं ले लोगे, ठंड लग रही है तो आग जलाकर उसके सामने बैठोगे या जैकेट पहनोगे। लेकिन बालक तो इतना असमर्थ है और हम सब कम से कम दो साल तो इस अवस्था में रहे होंगे ना कि ठंड लग रही है, एसी इतना फास्ट होता है, कई बार मैं भी देखती हूँ इतना फास्ट एसी है, बच्चा बैठा है, बोल थोड़ी सकता है, बोल बोल के ज्यादातर बोलेगा बार बार मम्मी को, मम्मा बाथरूम जाना है, इतना एसी चल रहा है, मम्मा वॉशरूम जाना है, मम्मा परेशान होगी क्यों बार बार वॉशरूम जाना है तेरे को। लेकिन एक्चुअल कॉज ना बच्चा बोल पा रहा है ना माँ समझ पा रही है, इतनी ठंड लग रही है। तो बाल अवस्था कैसी है? श्री राम कहते हैं सबसे पहले मैं इस अवस्था को असमर्थ देखता हूं। जो मनुष्य जीवन परम सामर्थ्य से भरा है उसका पहला पड़ाव ही क्या है? असमर्थता, लाचारी। जो मनुष्य जीवन बना ही इसलिए है कि तुम अनेकों के आधार बनो, उसका पहला ही चरण कैसा दे दिया। और आज मनोविज्ञान क्या कहता है कि इस पहले चरण में जो ज्ञान आ, तीसरे साल तक ninety percent of your brain is developed. और उस पहले तीसरे साल के अंदर ही, पहले दूसरे तीसरे, इस पहले पड़ाव में ही हम फील क्या कर रहे हैं? लाचारी। यस और नो? तो बाल अवस्था सबसे ज्यादा लाचारी, विवशता, डिपेंडेंसी से भरी है, असमर्थता से भरी है। एग्री करते जाना, फिर मैं आगे बढ़ूंगी। Do we agree? Do we agree? Yes. Second, आपत्तियों से भरी पड़ी है। तुम कहोगे बच्चे को क्या आपत्ति, मुझे सुबह सुबह प्रभु ने बोल दिया कि ये भक्ति लेनी, आपत्ति मुझ पर टूट पड़ी। I know Avnish को ऐसा नहीं हुआ होगा, लेकिन आपत्तियां तुम पर टूटती है, बच्चे पर क्या आपत्ति टूटी? नहीं सोना तब मम्मी कहेगी सो जा सो जा सो जा। नहीं उठना पर मम्मी का पार्टी का टाइम है, उठ जा उठ जा उठ जा। नहीं खाना पर मम्मी को काम निपटाना है, खा ले खा ले खा ले। खाना है पर मम्मी व्हाट्सएप पर बिजी है। ये विपत्तियां, ये बच्चों की विपत्तियां, और किसको बोलेगा? डांट भी सकता है बच्चे को क्या? अभी हमें हंसी आ रही, मम्मी को डांट भी सकता है क्या वो? नहीं, अभी हमें लग रहा है। लेकिन बच्चा जो करना चाहता है वो कर नहीं पाता, जो नहीं करना चाहता वो करवाया जाता है उससे। इससे बड़ी विपत्ति और कहीं किसे जाती है? क्या हम सब उस विपत्ति के जाल में से निकले हैं कि नहीं? यस, एग्री करते जाओ।
तीसरा, तृष्णा से भरा है उसका चित्त। तृष्णा से, बच्चे का चित्त ही तृष्णात्मक होता है। हर चीज चाहिए उसको, जो देख ले वो चाहिए। पॉसिबल है कि नहीं है ये तो सोचता ही नहीं है, ये दिखा ये चाहिए, फायदा करेगा कि नुकसान करेगा सोचता ही नहीं है। किचन में चला जाए, चम्मच मिल जाए चम्मच उठा लेगा, चक्कू मिल जाए चक्कू उठा लेगा। तृष्णा इतनी ज्यादा है कि उसके हाथ ना कुछ भी लिए बिना और पैर कहीं चले बिना रह ही नहीं सकते। बच्चा चलना सीखता है, तुम देखते हो ना, चलता रहेगा, चलता, अरे कहाँ जा कहाँ रहे तू पता नहीं। तृष्णा से भरा चित्त है, सतत चल रहा है लेकिन दिशाहीन है, सतत कुछ चाह रहा है लेकिन दिशाहीन है कि चाहिए क्या मुझे। तो बच्चे का मन सबसे अधिक तृष्णा से भरा है। तुम्हारी तृष्णाएं तो फिर भी डायरेक्शनल है। अब तुम कंटेंट के पर्सन हो अंकित, तो तुम्हारी तृष्णा किताबों तक है, कपड़ों तक नहीं है। तुम्हारी तृष्णा कंटेंट रिलेटेड है, भोजन रिलेटेड नहीं है, इजंट it? लेकिन बच्चे को भोजन की भी है, कपड़ों की भी है, अलमारियों की भी है, और अपना जो भी उसका बालपन है तो खिलौने की भी है। हर एक वस्तु की तृष्णा, हम एक तृष्णा से थकते हैं, इजंट it? Content का कीड़ा कभी मन में घुस जाए तो अंदर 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 कितने थॉट्स चलते हैं। बच्चे को हर एक की तृष्णा है। तुम सोचो हर डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में उसके कितने थॉट्स चल रहे हैं। तुम जरा उसकी अवस्था सोचो, दयनीय अवस्था है। तुम्हें जो बच्चा, ओ we return to childhood, क्या शानदार दिन थे, भेजो तुम्हें, है मेरे पास चुटकियां हैं मेरे पास कि मैं तुम्हें भेज सकती हूँ, लेकिन आज का ये वर्णन सुन के तुम कहोगे नहीं प्रभु, बाल अवस्था बिल्कुल नहीं चाहिए। इनफैक्ट अब तो अवस्थाएं ही नहीं चाहिए, लेकिन बाल अवस्था जिसको हम आदरणीय मानते थे, फ्राइडे के सत्संग में कह रही थी ना कि तुम अपनी अवस्था को आदरणीय नहीं मानते, इससे अच्छे तो बच्चे थे हम। जहां तुमने ये सोच लिया ना, इससे अच्छे तो हम बच्चे थे, आज इसलिए तुम्हें बच्चों का स्वरूप बता रही हूँ। तृष्णा, हर चीज की इच्छा, चाहे उसका फोर्टे है कि नहीं है, चाहे उसका इंटेलेक्ट उस डायरेक्शन में है कि नहीं है, पर हर चीज की इच्छा है। उसका दिमाग कितना असंतुलित होगा, ये सो नो, कितना तनाव में होगा। तुम कह रहे हो नहीं तनाव में नहीं होगा, पर होगा, क्योंकि ब्रेन तो उसी तरह से वायर एंड फायर करेगा। इसलिए तृष्णा बाल अवस्था में है कि नहीं, यस, आगे बढ़ो। मूकता, इनएबिलिटी टू से एनीथिंग, चाहता है पर समझा नहीं पाता। चाहत नहीं है ऐसा नहीं है बच्चे में, वो कितनी चीजें चाहता है, कितना कुछ चाहता है, लेकिन अपनी चाहत को न माँ को, न बाप को, न मेट्स को, किसी को समझा ही नहीं पाता है। और तुम खाली अपने से आज की अवस्था से रिलेट करो, तुम अपनी चाहत को समझा ना पाओ, how much suffocating it is.
तुम क्या चाहते हो। इनफैक्ट कई बार हम लोग किसी रेस्टोरेंट में पहले जाते थे ना, तो वो रेस्टोरेंट में उन्हें जैन फूड समझाना अपने में एक बहुत बड़ा हमारे लिए पराक्रम होता था कि प्रभु जैन फूड खाते हैं। जैन फूड क्या होता है? ये मैक्सिकन बोलो, स्पेनिश बोलो, इटालियन बोलो, जैन फूड तो it's not on our menu. और तब उनको इतना समझा पाना ना कि जैन फूड में ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, कहते थे तो खाते क्या आप लोग? खाते हैं और एकदम हेल्दी हैं, रिष्ट पृष्ठ है, देखकर यकीन तो होता था उन्हें, लेकिन अपनी बात को समझा न पाने का उस समय जो अंदर एक वो दुख होता था, ये ये बड़ा अजीब सा था। इनफैक्ट ये दुख मुझे तुम लोगों के साथ भी होता है कि मैं जो समझाना चाहती हूँ वो कभी शब्दों में आ नहीं सकता, और शब्दों के अलावा और कोई ढंग नहीं है समझाने का। तो ऑलमोस्ट मैं तो मूक ही हूँ। मूक मतलब मैं जो बोलना चाहती हूँ वो तो मैं बोल ही नहीं पा रही हूँ, लेकिन जो थोड़े बहुत इशारे कर दूं और उससे तुम समझ जाओ और चांद तोड़ के ले आओ, बस यही तो मैं चाहती हूँ, चांद आ जाए तुम्हारे हाथ में। मूकता है यानी दुख को या खुशी को भी बता पाने की ज्यादा समर्थता नहीं है। ओनली टू इमोशंस, या तो रोएगा और या हंसेगा, और कोई इमोशंस है कहाँ उसके पास? Do we agree? बाल अवस्था में हम सारे गूंगे थे। मूक शब्द ज्यादा अच्छा है, गूंगा। बाल अवस्था गूंगेपन की अवस्था है। पांचवा, मूढ़ बुद्धिता। बुद्धि कैसी है? मूढ़। मूढ़ इसलिए कहा जाता है कि निष्फल जो कार्य होने वाले हैं ना, उसके लिए भी बहुत प्रयास करता है, उसको मूढ़ कहा जाता है। जिस कार्य में निश्चित असफलता मिलने वाली है उसमें भी बहुत प्रयास किया जाए ना, इसे मूढ़ कहा जाता है। पहले तो मूढ़ की डेफिनेशन समझ लो। जिसमें पता ही है कि मैं फेलियर ही अटेन करने वाली हूँ, उसके लिए बहुत प्रयास किया जाए, ये बुद्धि कैसी है? मूढ़ बुद्धि। तो बालक सतत मूढ़ बुद्धि है, उसे पता ही है कि उसके माँ बाप के सामने उसकी नहीं चलने वाली, और नाउअडेज वाली मदर के सामने तो बिल्कुल नहीं चलने वाली। उसने बोला सो मतलब सो, और फिर भी वो जागने का प्रयास कर रहा है। मूढ़ बुद्धि था। बालक की बुद्धि इतनी मूढ़ है कि समवेयर वो because of संस्कार इंफॉर्मेशन ग्रहण तो कर लेता है, लेकिन प्रोसेस नहीं कर पाता। उसका ब्रेन अभी प्रोसेसिंग यूनिट ब्रेन का ना सक्रिय नहीं हुआ। सी पी यू होता है ना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है ना, अभी ब्रेन में सक्रिय नहीं हुआ। पांच इंद्रिय से इंफॉर्मेशन आती है। पेट में भूख लगती है बालक को तो रोता है, चिल्लाता है। अंदर मन में भाव क्या चल रहा है? दूध देने वाला इंसान मुझे दूध नहीं दे रहा, इसलिए उसके प्रति बहुत प्रेम आएगा।
क्रोध आ रहा है, रो रहा है। इनफैक्ट रोता तो है ही नहीं बालक, आंसू कब देखे बच्चे के, चिल्लाता है खाली, रोता नहीं है बच्चा। अभी वो टीयर ग्लैंड ही डेवलप नहीं हुए कि वो रो पाए, चिल्लाता है जोर जोर से। मदर किचन में दूध बना रही है, बालक को भूख लगी है, जोर जोर से चिल्ला रहा है। चिल्लाना is actually the अभिव्यक्ति ऑफ क्रोध फॉर मदर। वही मदर दो मिनट में दूध की बोतल लेकर आके उसको दे रही है, एकदम शांत हो गया, हाथ पैर से खेलने लग गया है। Mother is very good. दो मिनट पहले मदर is very bad और दो मिनट बाद मदर is very good. ये मूढ़ बुद्धि है और सतत बच्चे को ये चल रहा है, सतत। कितनी बार तुमने देखा होगा कि बच्चे के सामने से तुम घर से निकलो ना टाटा करके, तो वो हाथ खड़े करता है, मुझे लेके जाओ। तुम्हें अपना नहीं याद होगा, पर ऐसा होता है कि नहीं? अब जैसे ही बच्चा ऐसा करेगा, सामने वाला टीज करना शुरू कर दे, नहीं लेके नहीं जाएंगे, लेके नहीं जाएंगे। अंदर में उसके प्रति क्रोध, चिल्लाना शुरू करता है, रोना शुरू करता है। ये तो देखा है, बच्चा रोता है, बच्चा चिल्लाता है, इसका मतलब भीतर क्रोध आ रहा है। और उसी समय वो आदमी उसको आराम से एम्ब्रेस करके ले जाता है, उसी बच्चे, उसी आदमी के प्रति, वाह इससे बड़ा तो परम मित्र है ही नहीं मेरा कोई। कितनी विपरीत conflicting equations in one single minute. तुम सोचो क्या confusion in the state of confusion वाला स्टेट ऑफ माइंड होगा। कभी सोच सकते हो, रिलेट करो, ऐसा सबके साथ हुआ है बचपन में ही। That state of confusion has appeared within our system. अभी किसी को हम अच्छा मानते हैं और अभी किसी को हम बुरा मानते हैं। अभी किसी के प्रति हमें मित्र भाव होता है, अभी किसी के प्रति हमें एकदम शत्रुता का भाव होता है। बाल अवस्था इसी से भरी है। So much state of confusion it comes in the first first stage of our life. Do we agree? मूढ़ बुद्धिता इंफॉर्मेशंस को प्रोसेस नहीं कर पाता और कॉन्फ्लिक्टिंग इक्वेशंस बना लेता है, विपरीत इक्वेशंस। मम्मी बहुत अच्छी है, मम्मी बहुत गंदी है, पापा बहुत गंदे, पापा बहुत अच्छे, बस कांस्टेंट कॉन्फ्लिक्टिंग इक्वेशंस। और जिसकी कॉन्फ्लिक्टिंग इक्वेशंस है उसका इक्वल टू क्या होगा? कुछ नहीं होगा उसका, जीरो भी नहीं होगा। जीरो आ जाए तो भी बढ़िया है, कुछ भी नहीं होगा वहां पर। अगर अगर वेरिएबल्स में कंफ्यूजन है तो कांस्टेंट में कभी क्लैरिटी हो सकती है। As the variable so is the constant. और क्या? छठा, बच्चे तुच्छ अभिलाषी है। श्री राम कहते हैं बच्चे की अभिलाषा कैसी है? तुच्छ अभिलाषाएं, सारा सामर्थ्य उसी को पाने में लगा देते हैं। तृष्णा में ही आ गया कि जिसे कभी पाया ही नहीं जाता। चांद पाना है, बच्चे की हरकतें होती है ना, प्रतिबिंब देखेगा वो पाना है। तो सारी की सारी अभिलाषाएं कैसी तुच्छ। चांद पाके तू कर क्या लेगा भाई, चल ला के भी दे दे तेरे को, तुम करोगे क्या ये नहीं पता।
तो तुच्छ अभिलाषा यानी ऐसी अभिलाषाएं लाते रहना अपने लाइफ में, जैसे खिलौना बच्चे को चाहिए, बच्चे को पेपर फाड़ने को चाहिए, ऐसी ऐसी अभिलाषाएं हैं, लेकिन उन अभिलाषाओं से मिलेगा क्या? कुछ बहुत सर्वश्रेष्ठ मिल जाने वाला है? नहीं, ऐसी तो सोच ही नहीं है। यानी उसकी सारी की सारी अभिलाषाएं कैसी है? कुछ श्रेष्ठ प्राप्ति की नहीं है, तुच्छ प्राप्ति है। सो do we agree कि पूरी बाल अवस्थाएं में हमने तुच्छ अभिलाषाएं की है? एग्री करो तभी आगे बढ़ पाएंगे, जाग जाओ सब। सातवां, चंचलता का भाव। अरे बाबा, इससे तो हम परिचित हैं। तुम्हारा मन जितना चंचल है ना, चंचल है, do you know चंचल मन भी होता है? तुम कहोगे हाँ प्रभु यही, we know only this thing, बाकी हमें कुछ पता ही नहीं। So much fidgeting in thoughts, so much fidgeting in feelings, इतना वेवरिंग माइंड, ये करें ना करें, जाएं ना जाएं, बोले ना बोले, समझे ना समझे, कितनी मन में चंचलताएं हैं। यस और नो? शास्त्र कहते हैं, मनोवैज्ञानिक शास्त्र कहते हैं, not my शास्त्र, the psychological जो स्क्रिप्चर्स की बात है, फ्रॉयड की बात, फ्रॉयड खास कहते हैं, मान लो तुम इतने चंचल हो, तुम्हारी बाल अवस्था में टेन एक्स कर दो इसको, इससे दस गुना ज्यादा तुम उस समय चंचल थे। यानी अभी तुम्हारी चंचलता के कारण दिमाग में जो भार आ रहा है ना, मनोवैज्ञानिक मनोविश्लेषण कहता है कि दस गुना ज्यादा भार तुम बचपन में लेके जी चुके हो, अब तो तुम कम लेके जी रहे हो। बाल अवस्था में टेन एक्स, टेन टाइम्स ज्यादा तुम्हारे भीतर ये भार चल रहा था और तुम्हें परिचय तो शाब्दिक रूप से नहीं था पर अनुभव तो था, और हटाने का कोई स्रोत, कोई ढंग नहीं था कि बच्चे को भार लग रहा है, चलो थोड़ी देर श्वासोश्वास देख लो, बच्चे को भार लग रहा है, चलो अनंत संसार समुद्र सुन लो। बच्चे को कोई बोध ही नहीं है, मूढ़ बुद्धि है वो तो। तुम्हें तो भार आता है तो कम से कम तुम्हें पता है कि I must break out, कहीं जाना चाहिए मुझे, निकल जाना चाहिए, कुछ भक्ति सुन लेनी चाहिए, प्रभु के दर्शन करने चाहिए। बच्चे के पास तो कोई ऐसा बोध ही नहीं है। इसलिए कहा चंचल मन कैसा है, तुमसे दस गुना ज्यादा चंचल। और मन जब दस गुना ज्यादा चंचल है तो मन में जो भाव चल रहे होंगे, एंजाइटी, वरी, टेंशन, तुम्हें लगता है बच्चा तो टेंशन फ्री है, तुम देख लो तुमसे टेन एक्स ज्यादा टेंशन पर ऑपरेट कर रहा है वो। आश्चर्य होना चाहिए। और तुम करके आए हो, अब तो तुम्हें वन टेंथ वरीज दी है और तो भी तुम थक जाते हो। नहीं, लेकिन जीवन की पहली अवस्था कैसी है? बड़ी खराब। आगे कहते हैं दीनता।
जो सतत कुछ न कुछ पाने की इच्छा कर रहा है, नहीं मिलता और दुखी रहता है। उस कारण से हृदय पर सतत घाव बन रहे हैं बच्चे। ये इन्होंने ही लिखा है वर्ड्स, एकदम सारे वर्ड्स इसी में होते हैं। निर्बल बालक अपने मानसिक संकल्प से जिन पदार्थों को पाने की इच्छा करता है, उन्हें न पाकर उसकी बुद्धि सदा संतप्त होती रहती है और इससे इतना दुख होता है मानो किसी ने उसके हृदय में घाव कर दिया। यहाँ पे लिखा है इसमें, उसके हृदय में घाव हो जाए। हृदय में घाव होना किसको बोलते हैं पता है? समझ में आ रहा है? मतलब this is not कि खंजर लेके घाव कर दिया, कोई तुम्हें छोड़कर चला जाए, तुम्हारा प्रियतम, तुम्हारी प्रिय वस्तु, और हृदय में, have you ever experience that pain in your heart? जीवन में जब कुछ खराब हो जाता है ना, सच में दिल में दर्द होता है। वो दिल का दौरा वाला दर्द नहीं है, ये दिल का दर्द होता है, मैंने खुद ने लाइफ में फील किया है। तो ये जो घाव है ना, बच्चे को सतत मिल रहे हैं, सतत उसके दिल में दर्द चल रहा है, दर्द यहाँ पर जब उसको अपनी इच्छित वस्तु नहीं मिल रही तो हर बार देखो माइंड में इतना प्रोसेस नहीं कर पाता कि वस्तु व्यर्थ है, जिस खिलौने के लिए रो रहा हूं वो फालतू का दो रुपए का खिलौना है, इतना प्रोसेस ही नहीं कर पाता, पर माँ ने खिलौना नहीं दिया, इसलिए सतत उसके अंदर यहाँ पर घाव चल रहा है, दिल में दर्द चल रहा है, और इसी दर्द से थक कर वो बार बार सो जाता है। ये भी मनोवैज्ञानिक बहुत अच्छे से बताते हैं क्यों बच्चा बार बार सोता है, बार बार घाव लग रहा है, बार बार थक रहा है, and the body needs healing. जो घाव लग रहा है बॉडी हील कैसे करेगा? Maximum during sleep. और बच्चा रिकवर भी जल्दी कर जाता है क्योंकि इतना कुछ बैक लॉग नहीं होता उसके माइंड में, तो वो दो घंटे सो के आते हैं वापस खेलने लग जाता है, घाव गायब। तुम्हारी तरह घाव लेके दस दस सालों तक यूं नहीं घूमता, नहीं, वो दो घंटे में अपना घाव रिकवर कर लेता है। ये बच्चे के शरीर की व्यवस्था है और इस व्यवस्था को भी आज के सत्संग के एक टुकड़े में हम समझेंगे कि क्यों ऐसी व्यवस्था है। बच्चा दो घंटे में घाव भूल जाता है और हम दो दो साल तक लटके पड़े रहते हैं। नेक्स्ट कहते हैं, हाँ तुम मंजूर करते हो, दीनता का भाव था, इनएबिलिटी है उसकी, कंपेयर नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, और दीन लाचार हमेशा पड़ा रहेगा। नाइन्थ कहते हैं भय आधीन, सबसे डरता है। यहीं पे लिखा है किससे डरता है बच्चा? बाल अवस्था में अज्ञानवश जल, अग्नि और वायु, इन सबसे निरंतर भय पाता है। भय के कारण पग पग पर जो दुख प्राप्त होता है वह आपत्ति काल में भी किसको होता होगा। मतलब बच्चा हवा से डरता है, जोर से हवा आ गई बच्चा डर जाता है।
जोर से अग्नि भड़क गई, तुमने वो जो क्या बनाते हो शोर करने वाला वेजिटेबल है घर पे क्या बनता, सिजलर, वो सिजलर में जहां वो शोर होता है ना, तुम्हें तो स्वाद दिखता है, बच्चा भयभीत होता है। वो आग भी देख ले ना, बच्चा डर जाता है। बच्चा यानी वो दो तीन साल वाले तक की एज की बात चल रही है, तो हवा ज्यादा देख ले, अग्नि ज्यादा देख ले, या तुमने कभी देखा होगा बच्चों को नहलाने गई होगी ना, वो पानी से भी डरता है। बाद में भरे धीरे धीरे उसकी पानी से मैत्री होती है, खेलने लग जाता है, लेकिन शुरू शुरू में पानी में भी बच्चे को डालोगे या शावर डालो, वो डरता है, कांपता है, ऐसे शिवर होता है। Shivering comes only after acute fear, याद रखना। बच्चे को वहां ठंड नहीं लग रही, लेकिन this is the sign of acute fear कि जिसके कारण से बच्चे का शरीर बाथरूम में जाते ही शिवर करने लग जाता है। And he don't have any option. Mummy तो ले बेटा अच्छा डव लाई हूँ आज तेरे लिए, अच्छा जॉनसन एंड जॉनसन, अरे पर मुझे पानी से ही डर लग रहा है, बताऊं कैसे तुम्हें। लेकिन कितना लाचार है, कितना लाचार, और दुख सारा भुगतना पड़ेगा। लाचार है तो दुख अवॉइड कर सकता है, ऐसा नहीं है। दीन है तो दुख अवॉइड कर सकता है, ऐसा नहीं है। दुख सारे तुझे भुगतने पड़ेंगे। और इतना उसकी इच्छाएं दबती है हर बार। वो नहाने के बाथरूम में गया, नहाना नहीं चाहता, और फिर भी मां नहलाए बिना लाएगी बाहर, नहला के उसकी इच्छा दबी दबी दबी, तीन सौ पैंसठ दिन इच्छा दबती। और यही बच्चा इसीलिए ना जल्दी बड़ा होना चाहता है, और जल्दी बड़ा होके सबसे पहले स्वच्छंद इसका खिलता है। और इसीलिए कृपालु देव स्वच्छंद को ही नाश करने के लिए बार बार बात करेंगे। जो जो दबाया है बचपन में, जन्मों जन्म छोड़ो, जन्मों जन्म छोड़ो, आज मैं बात ही नहीं कर रही, यही जन्म तीन साल तक तुम्हारी इच्छाएं दबी है, और इच्छाएं दबी है मतलब आप बच्चा, हर बच्चा बड़ा होना चाहता है। किसी बच्चे ने कहा मैं बच्चा रहना चाहता हूँ, पापा के जूतों में पैर डाल के चलेगा, मम्मी की साड़ी बांध के लड़कियां घूमती है। हर बच्चा बड़ा होना चाहता है, इसलिए नहीं कि बड़े होने में बड़ा सुकून है, लेकिन इसलिए कि बच्चे होने में तो बहुत दुख है। कोई बच्चा छोटा नहीं रहना चाहता, तुम छोटे होना चाहते हो, लेकिन हर बच्चा बड़ा होना चाहता है, क्योंकि बड़े होते ही मैं स्वच्छंदी होके जी पाऊंगा। ये बार बार मेरी इच्छाओं को जो रोंधा जा रहा है, बार बार मेरी इच्छा के विपरीत मम्मी या पापा या चाचा या चाची, जो भी परिवार की व्यवस्था है, ये बार बार मुझे ले जा रहे हैं। इनफैक्ट ये तो ले जा रहे हैं, दो साल पे तो स्कूल में भी डाल देते हैं, और वहां तो एक बड़ी बटेलियन है मेरी दुश्मन। यहाँ तो घर के दो चार लोग ही थे, लेकिन वहां तो एक बहुत बड़ा बटेलियन पहले से इस तरह से चक्रव्यूह को सज्ज किया गया है कि उसमें भेजा तो जाता है, निकलना नहीं आता बच्चे को, निकलना नहीं आता। और जब तक वो निकलता है बारह साल बाद, तब तक माइंड इतना कंडीशन्ड टुवर्ड्स वासना एंड भोग एंड इंद्रिय विषय हो जाता है, टुवर्ड्स सक्सेस, ग्रोथ, मनी, इतना कंडीशन कर दिया जाता है कि अब यही बच्चा परिभ्रमण में ही भटकता रह जाता है। तुम सोचो ये हाल है आज बालक का स्वरूप समझ रहे हैं हम लोग, और वहीं से पूरी यात्रा, the first stage of our life, वही शुरू होती है। भय अधीन है, हाँ सबसे डरते थे हम, और वही डर के संस्कार सतत चालू है। वहां बचपन में छोड़कर नहीं आए, एवरीथिंग is connected, हाँ ये मत भूलना। तो बचपन से वही भय के संस्कार लेकर तुम चल रहे हो। दसवां, दूषित अभिप्राय रूपी मोह है उनके अंदर। दूषित अभिप्राय, सतत उसके गलत अभिप्राय चल रहे हैं, जो अभी पहले भी समझाया ना, माँ के प्रति गलत अभिप्राय, बाप के प्रति गलत अभिप्राय, हर जगह उसके अभिप्राय ही गलत है। मैं बड़ा इंटरेस्टिंग इवेंट एक शेयर करती हूँ पार्थ की लाइफ का। पार्थ है इसमें, तुम कान बंद कर सकते हो, it's okay. उसे स्कूल में डाला, कैलकाटा की one of the best nursery, Harvard, Harvard ही रखती हूँ, आगे नहीं बोलती हूँ, हार्वर्ड के अंदर उसको डाला था। तो उसके जाके वो बहुत रोता था, बहुत ज़्यादा, टीचर्स को परेशान कर देता था। टीचर बाई चांस गुजराती थी, मेरी फ्रेंड थी, तो उसने पार्थ को कुछ लिबर्टीज दी, दो दो ढाई साल का ही था, तो लिबर्टी थी कि बेटा खाना खा लो फिर घर भेजूंगी। तो उसके माइंड में मिथ्या अभिप्राय क्या बैठ गया, खाना खा लो फिर घर जाना है। तो क्लास में जाते ही बैग खोलने के बदले टिफिन खोलता था। I still remember and I laugh a lot. और उसकी टीचर को बोलती थी खाना फिनिश अब घर भेज दो। अरे प्रयोजन क्या था टीचर का? प्रयोजन क्या था कि टिफिन के बाद, यानी स्टार्टिंग में हार्वर्ड में ऐसा था कि स्टार्टिंग में हाफ डे में, यानी टिफिन के बाद भेज देते थे, आफ्टर इंटरवल उसको भेजा जाता था। तो पहले दिन से इतना रोया क्लास में, इतना रोया कि टीचर ने समझाया खाना खा लो फिर जाएंगे। और अगले दिन से रोज जाते ही खाना, मतलब मिथ्या अभिप्राय कैसे, जहां जाओ वही गलत इक्वेशन, गलत इक्वेशन, हर चीज में बच्चे ने गलत इक्वेशन बनाई। ये मत सोचना कि तुम युवकों का कमाल है कि तुम रॉन्ग इक्वेशन बनाते हो, नहीं, ये रॉन्ग इक्वेशन बनाने का कार्य तुम्हारी बाल अवस्था से शुरू हो गया है। Do we agree और not? Yes. हर चीज में हमने मिथ्या अभिप्राय, दूषित अभिप्राय, जिसके अंदर राग और द्वेष ही होते हैं और कुछ नहीं होते। उनके अभिप्राय में कभी प्रेम नाम की कोई चीज होती है? शांति रखो ऐसी कोई चीज होती है कि घर में कुछ, चलो मेरे टाइम से दूध नहीं मिल रहा, बालक तो शांत रहे, ऐसा अभिप्राय कभी उसका हो सकता है? नहीं, दूध मिला तो खुश खुश, दूध नहीं मिला तो चिल्लाऊंगा। कहीं शांति का थर्ड डायमेंशन बच्चे की लाइफ में है भी कि नहीं है? स्वीकार कर ले बालक, तो स्वीकार का डायमेंशन ही नहीं है। यानी जो भी डायमेंशंस बालक की लाइफ में है ना, वो या तो रागमयी है या द्वेषमयी। The third dimensions of दया, शांति, कि मम्मी पर थोड़ी तो दया कर ले, गैस चली गई है, वो सिलेंडर लगा रही है, दया नाम की कोई चीज नहीं है। शांति, समता, क्षमा, कि चलो मम्मी से गलती हो गई। कितनी बार बालक को नाराज होते नहीं देखा क्या तुमने? कैसा नाराज होता है? तो मैंने तो देख, मेरे बच्चों ने ऐसा नहीं किया, लेकिन काटते हैं अपनी माँ को। हम्म बैठे हुए काटते हैं, नाराजगी, बड़ा प्रेम जता रहे हैं काट के तुम पर। नहीं, ये लवी प्रभु भी हाँ बोल रही है, काटा होगा उसके उसने सम्यक और क्या नाम इन लोगों ने काटते हैं। इस तरह से अपना गुस्सा दिखाते हैं, क्योंकि कोई भी शांत भाव या कोई भी सौम्य भाव प्रदर्शन करने की अभी उनके पास युक्ति ही नहीं आई। तो दूषित अभिप्राय से भरे। Do we agree? Yes. Eleventh, दोष दुराचार का घर है। उनका हृदय कैसा है? दोष दुराचार सब कुछ पड़ा ही है। ऐसा मत समझना कि पांचवें साल पे वो सब आता है। वो आता है, तुम बोलते हो पांचवें साल का हो गया, अब तो तेरे में बहुत गुस्सा आ गया। अरे आया कहाँ से? तुमने डाला, ले बेटा दूध के साथ थोड़ा क्रोध भी ले ले। नहीं, दूध बाहर से गया, क्रोध तो भीतर से आया। जिद कहाँ से आई बच्चों में? तो जितने भी दुराचार है, जितने भी दोष है, जितनी भी गलत चीजें हैं, उन सबका घर है ये। सब सारे के सारे दोष दुराचार अपनी संगठन बनाकर, अपना एक यूनियन बनाकर अभी मैनिफेस्ट नहीं हो सकते, पर सारे के सारे बाल हृदय में बैठे हैं। तुम्हें लगता है ना बाल हृदय बड़ा अच्छा है, बालक के हृदय में भगवान है, नहीं है, नहीं है। आज ये श्री राम बता रहे हैं, बाल अवस्था मैंने ऐसी देखी, देखो चित्त का हाल क्या है, और उस अवस्था से अब मुझे दुख लग रहा है। आप कहते हो विवाह करो, लेकिन वापस विवाह करें, वापस कोई बालक पैदा करें, तो मुझे तो लगता है परिभ्रमण बढ़ता रहे, बढ़ता रहे, बढ़ता रहे, तो उससे दुख की अनुभूति हो रही है मुझे। और वो दुख की अनुभूति यानी श्री राम का vairagya प्रकरण। Don't miss the context. ये vairagya चल रहा है उनके अंदर, वो देख पा रहे हैं कि बाल अवस्था में ये सब तकलीफें होती है। सच बताना, तुमने आज तक कभी बाल अवस्था को ऐसे देखा? तुमने तो बाल अवस्था चीकू चीकू करके गुजारी होगी, है ना, कि बेटा आहा कितना अच्छा है, इनोसेंट है। तो यही दिखा, देखो ये प्रोजेक्शन ही ये किया गया है। It is the height of innocence. ये सारे संसार शास्त्र और अध्यात्म शास्त्र, it is height of suffering and ignorance, हम ये कहते हैं। दोष दुराचार रूपी सभी रोगों का घर है। Do we agree? आगे बढ़ते हैं, मुझे बहुत कुछ समझाना है। बारहवां, अविवेक इसमें लिखा है अविवेकी है बालक, सही गलत की परख ही नहीं है। चोर भी आके कुछ खिलौना दे जाए तो चोर के साथ चल दिया। विवेक ही नहीं है, कौन मेरा कौन पराया, जहां कुछ वस्तु मिली भाग ली, और वही अविवेक बड़े होके चलता है। जहां कोई अच्छी स्त्री दिखी, जहां अच्छा कैरियर दिखा, भाग लिए वहां पर। ये अविवेक की अवस्था तुम्हें वहीं से निकल रही है। और तेरहवां लास्ट कहते हैं विलासी होता है बालक। ये जो तुम्हें बहुत विलास का भाव आया है ना, विलास मतलब समझते हो, लग्जूरियस लाइफ या कोई जिम्मेदारी लेने वाले जीवन नहीं, विलासी, ऐशो आराम, भोगी सा। ये बालक महाविलासी होता है। खाओ पियो सो जाओ, तो और क्या जीवन है बालक का, खाओ पियो सो जाओ। अभी उसका विलास, उसकी लग्जरी कि मुझे सोने के क्रैडल में सुलाओ, ऐसी बुद्धि नहीं है उसकी। मुझे इतने बड़े मैंशन में सुलाओ, ऐसी बुद्धि नहीं है। लेकिन बस कोई जिम्मेदारी नहीं लेनी। मैं विलासी उसको कहती हूँ जिसे कोई जिम्मेदारी नहीं लेनी, बस लाइफ की बेसिक सर्वाइवल नीड्स, खाओ पियो और सो जाओ, उसी में ही मस्त रहना है। ये विलासिता जीवन के पहले चरण से ही हमारे सॉफ्टवेयर में है। Do we agree और नॉट? ऐसा है बालक का जीवन। और तुम चाहते हो बार बार परिभ्रमण, तो तुम्हें बार बार ऐसी दीनता में से गुजरना होगा। Do you want? तुम दीनता नहीं चाहते पर परिभ्रमण चाहते हो। तुम कहोगे हम अब अपने बच्चे नहीं पैदा करेंगे, भाई वो वो अलग बात है, लेकिन तुम बच्चे बनकर तो आगे कहीं पैदा होगे, तो ये सारी चीजें बचपन से तुम्हारे सॉफ्टवेयर में आ जाएगी। यस और no? What is an antidote?